जैपूर में NSUI के कारे करताओं ने मंगी बीक रिद्धी सिद्धी चोराई पर प्रदार मंत्री के किलाप किया प्रदशन बोले सेम ओन्यो मोधी जी प्रदार मंत्री नरेंदर मोधी के जनम दिन पर सुरू हुआ NSUI का सेम ओन्यो मोधी जी केमपन लगातर जारी है गुर्वार को इस कड़ी में एनेशू आई के कार्य करताओं ने मान सरोवर के रिद्धी सिद्धी तोरहे पर भीक मांग प्रदेशन किया इसी दोरान बड़ी संक्या में युवा वायन चालको और राय गिरों से कटोरा लेकर मदद मांगते नजर आए इसी दोरान लो कोलीज अद्यक्स राजेंदर गोरा समेथ एनेशू आई के चादर नेता मौजूद रहे एनेशू आई के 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 प्रदिस प्रवक्ता रमेस वाटी ने बताई की केंदर सरकार के नीतियों की वज़े से आध देश की आर्थिक स्तती पूरी तरह से बिगट चुकी है करोना के बाद जान देश में रोजगार का संकट पेदा हो गया है वहीं अंदर तक किसान धन्ये पर बैटे हैं लेकिन केंदर की गुंगी बहरी सरकार इसकी ओर ध्यान नहीं दे रही है ऐसे में बेरोजगार और परेशान होकर युआउ ने आज केंदर सरकार के किलाब आम लोगों से बीक मंग विरोत परदर्शन किया है ताकि देश के युआउ की आवाद परदान मंति तक पहुंच सके व्यारा रिपोर्ट जैपोर आज जिस तरीके से जैयन भरती के परिच्छारती अधिनस्त बोर में अधिनस्त बोर के चेर्मेन को जब ग्यापन दिने गई तो महाँ पर S.H.O. को बुलाकर पुलिस के द्वारा भरवरता पूरोग लाखिया भाजी गई और चात्रों के केरिया को खराब करने की धंकी दी गई पुलिस प्रसासन ने गुंडा गिर्दी करते हुए दो चात्रों को करफतार किया और मेरे साथ भी द्रविवार किया इस तरीके से सरकार की तानासाई और पुलिस प्रसासन की गुंडा गिर्दी का कारण आम चात्र डरा हुआ है हम लोग लोगतांतरिक तरीके से सांकेतिक प्रदर्शन करना चाहते हैं लेकिन पुलिस द्वारा बारबार छात्रों को दंडे की दौक पर और कानून का भे दिखा कर दराया जा रहा है कल विध्यारती परसद 11 वजे फिर से भाँ अनुरत करेगी होश्यार मेना प्रदेश मंद्री टेवी